So hey guys welcome back to the channel. आज की इस वीडियो में हम इस TDA2030 का Home Theatre बोर्ड का वायरिंग करना सीखेंगे। ये TDA2030 amplifier board कुछ इस तरह के बॉक्स में आता है, जो कि यह थोड़ा क्वालिटी लो क्वालिटी का है। आप लोगों को मैं Oswal का एम्पलीफायर board wiring करके बताया था, अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा, अगर आपके पास वह बोर्ड है तो आप जाकर के देख सकते हो आई के बटन में क्लिक करके, या तो फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ। ये वाला बोर्ड इस वाले बॉक्स में आता है कुछ इस तरह से, और इस बॉक्स में दोनों में अंतर है थोड़ा बहुत, उतना अंतर नहीं है। ये थोड़ा लो क्वालिटी का है, ये डेढ़ सौ का पड़ा मुझे, मैंने लोकल मार्केट से ख़रीदा है। और उस वाले में जो रजिस्टर्स वगैरह यूज़ होते हैं ना, थोड़ा हाई क्वालिटी के यूज़ होते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये वन बाय फोर्थ वाट का यूज़ किया गया है, वहाँ पे वन बाय टू वाट का यूज़ किया जाता है, तो वो थोड़ा बेहतर था। तो देखिए इसमें टोटल तीन आईसी होते हैं, उसमें भी तीन आईसी होते हैं। ओके, तीन आईसी में से एक आईसी होता है subwoofer के लिए और दो आईसी होता है ट्वीटर स्पीकर के लिए। गाइज ये जो एम्पलीफायर बोर्ड है, Home Theatre बोर्ड 2.1 का है, या तो फिर आप 4.1 भी बना सकते हो। इन दोनों आईसी में दो दो स्पीकर्स को पैरेलल में कनेक्ट करके। इस एम्पलीफायर बोर्ड में अगर देखें तो बेस के लिए पैंतालीस अंठावन का आईसी को यूज किया गया है, और ये रहा रेक्टिफायर, और यहाँ पर गाइस अठहत्तर जीरो पाँच का वोल्टेज रेगुलेटर भी यूज किया गया है, आ, ताकि आप यहाँ से पाँच वोल्ट आउटपुट लेकर के इनपुट पावर सप्लाई दे सकते हो ब्लूटूथ मॉड्यूल में। और इस बोर्ड का इस साइड में अगर देखें तो कुछ इस तरह से वायर्स कनेक्टेड है। अगर आपके बोर्ड में नहीं कनेक्ट किया हुआ है तो कोई बात नहीं, घबराने की कोई दिक्कत नहीं है, सारे आप वायर्स को कनेक्ट करना सीख जाएंगे। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। ये जो तीन वायर्स देख रहे हैं यहाँ पे, ये वायर्स ये है हमारे ट्रांसफार्मर भैया के लिए। यहाँ पे बारह जीरो बारह का ट्रांसफार्मर इनपुट जाएगा, जो कि जो जीरो वाला वो होता है वो ग्राउंड होता है, नेगेटिव जो आउटपुट डीसी या रेक्टिफायर के बाद आउटपुट डीसी होता है ना, उसका ग्राउंड जीरो वाला वायर होगा। तो ये है नेगेटिव। और ये जो दो वायर्स हैं, ये बारह और बारह का, वो यहाँ से रेक्टिफायर में कन्वर्ट करके डीसी में कन्वर्ट कर देता है। ये दो कैपेसिटर्स हैं पावर सप्लाई के लिए जो कि सीरीज में कनेक्टेड हैं। और यहाँ पर सबसे पहले ट्रांसफार्मर का मैं साथ साथ में कनेक्ट करता जाता हूँ वायर्स को, ताकि ज़्यादा लॉन्ग भी वीडियो ना हो और पेचीदा भी ना हो। तो गाइज यहाँ पर मैं ट्रांसफार्मर का यूज़ कर रहा हूँ तीन एम्पियर का, और आप चाहे तो दो एम्पियर या फिर एक एम्पियर का भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आप ती, तीन एम्पियर से कम का यूज़ करते हो, दो एम्पियर या एक एम्पियर, तो गाइस साउंड की क्वालिटी उतना बेहतर नहीं आएगा जितना कि आपको दो जितना कि आपको तीन एम्पियर में आउटपुट मिलेगा। तो बेहतर साउंड क्वालिटी के लिए तीन एम्पियर का ट्रांसफार्मर को आप यूज़ करें। तो ये बारह जीरो बारह का वायर कनेक्ट कर दिया मैंने इस बोर्ड में। यहाँ पर देखिए मैंने किस तरह से कनेक्ट किया।
ये बारह वायर, फिर ज़ीरो कनेक्ट करना था यहाँ पे, यही वाला यहाँ पे आया ना, इसीलिए मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। और ज़ीरो वाला वायर यहाँ पे, और ये गया था यहाँ पे, तो इधर से मैंने इसको सोलर कर दिया ये इस जगह पे। और जो zero wire second zero second बारह ये यहाँ पे कनेक्ट करना था, तो यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया। तो कुछ इस तरह से ट्रांसफार्मर का वायर का कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ से कुछ इस तरह से मैं इसमें पावर सप्लाई दे दूंगा। गाइज ये हो गया ट्रांसफार्मर के लिए। अब ये वायर को मैं सबसे पहले हटा देता हूँ। ये जो वायर है ना, ये आउटपुट डीसी देता है, इसका कोई ज़रूरत नहीं है, आप इस पर ध्यान मत दो। आउटपुट डीसी देता है सत्रह अठारह वोल्ट यहाँ से आउटपुट, जो कि एक नेगेटिव से कनेक्टेड है, एक ये वाला से कनेक्टेड है, और एक इस आईसी के पिन नंबर चार से कनेक्टेड है। तो कुछ इस तरह से ये साइड हो गया। अब देखो इसमें से आउटपुट पाँच वोल्ट लेने के लिए एक अठहत्तर जीरो पाँच का वोल्टेज रेगुलेटर लगाया गया है, जो कि कांस्टेंट आउटपुट पाँच वोल्ट देता है। आप इसमें अठारह वोल्ट दो या फिर बारह वोल्ट दो, लेकिन आउटपुट यह पाँच वोल्ट ही देगा वोल्टेज रेगुलेटर यह, क्योंकि अठहत्तर जीरो पाँच है। तो यहाँ पर देखिए ये बीच वाला ग्राउंड होता है, और इस साइड वाला जो इस साइड वाला पिन है ये इनपुट होता है, और ये राइट साइड का जो थर्ड वाला पिन है वो आउटपुट होता है। तो आउटपुट के जगह पे यहाँ पर देखिए एक वाइट वायर कनेक्टेड है, ये वाइट वाला, तो यहाँ पर ये पॉजिटिव आउटपुट आ गया। तो इस पॉजिटिव वाले को मैं कनेक्ट कर देता हूँ ब्लूटूथ मॉड्यूल में। गाइज यहाँ पर मैं ब्लूटूथ मॉड्यूल इस वाले को यूज़ करने वाला हूँ। आप चाहे तो पुराने जिस तरह से मैं बनाता था उस वाले को भी यूज़ कर सकते हो, दोनों सेम है, उतना कोई भी डिफरेंस नहीं है, बस इसमें एक दो एक्स्ट्रा बटन्स ऐड हो गए हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इस ब्लूटूथ मॉड्यूल में कुछ इस तरह से कनेक्ट कर दिया हूँ। ये तीन वायर्स हो गए मेरे ऑडियो आउटपुट के लिए, और ये जो दो वायर्स हैं वो पावर सप्लाई के लिए। पावर सप्लाई मॉड्यूल में हमेशा आप चाहे तो कोई सा भी मॉड्यूल हो, पावर सप्लाई पॉजिटिव नेगेटिव देख करके ही कनेक्ट करें। देखिए यहाँ पे एक इस साइड रेड वाला मेरा पॉजिटिव है, तो इस ब्लूटूथ मॉड्यूल के रेड वायर को मैं यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ, जो वाइट वायर यहाँ पे कनेक्टेड था, और ये यहाँ पे कनेक्ट कर देता क्योंकि यही वायर यहाँ पे आया है। एक वायर ये पॉजिटिव और नेगेटिव बीच वाला होता है, तो बीच वाले में मैं कनेक्ट कर देता हूँ नेगेटिव का। अब ये सबसे बड़ा झंझट खत्म हो गया, क्योंकि पावर सप्लाई अगर थोड़ा सा भी गलत हो जाएगा ना आपके मॉड्यूल में, तो मॉड्यूल भाई तुरंत खराब हो जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने इस पर कनेक्ट किया। ब्लूटूथ मॉड्यूल का ऑडियो आउटपुट है वो कहाँ पे कनेक्ट करना है, तो ये आउटपुट जो है वो हमें कनेक्ट करना है वॉल्यूम के पोटेंशियोमीटर में। वॉल्यूम का पोटेंशियोमीटर मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ सिक्स पिन वाला। सिक्स पिन में से आप लोगों को पता होगा अगर आप पहले वीडियोस देखते होंगे मेरे, तो ये इन तीनों जो है ये अलग चैनल का है, ये तीनों अलग चैनल का है। और ये जो ये फर्स्ट वाले पिन्स हैं, ये इनपुट है, बीच वाले आउटपुट है यहाँ के पोटेंशियोमीटर के, और ये दोनों जो है ग्राउंड है। तो इन दोनों ग्राउंड जो कॉमन होता है, तो इस ग्राउंड से यहाँ से एक वायर आउटपुट निकाल लिया हूँ बाहर, और इन दोनों में इनपुट देना है। तो इनपुट कहाँ वाला जाएगा गाइस, जो हमारा मॉड्यूल का है ना, उसके वायर इनपुट जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये वायर इनपुट जाएगा। ग्राउंड पहले मैं देख लेता हूँ, ग्राउंड हमेशा बीच वाला होता है, तो बीच वाले को पहले कनेक्ट कर देता हूँ। तो इसका ग्राउंड इस साइड कनेक्ट होगा। तो इस पोटेंशियोमीटर का दो दोनों शॉर्टेड था, उसमें ग्राउंड का कनेक्ट कर दिया, और इसमें इनपुट कनेक्ट करना है तो एक वायर इधर कनेक्ट कर देता हूँ और दूसरी वायर इस साइड कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये हो गया हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल का कनेक्शन, सारा ख़त्म कहानी, यहाँ से ख़त्म कहानी। ये जो ऑडियो जो है यहाँ से देखिए, ये दो कनेक्टर हैं, इसमें भी आप कंफ्यूज हो, हो सकते हैं, तो ये भी बता देता हूँ। ये यहाँ से आउट वाला जो है ना उसको कनेक्ट किया हूँ, ठीक है। और ये जो इन वाला है ये ऑक्स केबल आप इस इसमें इनपुट दे सकते हो, तो इसमें आपको कनेक्ट नहीं करना है। तो ये हो गया कनेक्शन इसमें। अब बचा इसमें ग्राउंड का, और यहाँ से आउटपुट जो जाएगा वो इनपुट देना है इस बोर्ड में, तो वो कहाँ पे कनेक्ट करना है चलिए उसके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए गाइस, ये इसमें टोटल तीन आईसी हैं, तो तीन आईसी जो है ये ये TDA2030 में पिन नंबर वन इनपुट का होता है और पिन नंबर चौथा आउटपुट का होता है। तो पिन नंबर वन में हमें इनपुट देना है इस बोर्ड में। तो देखिए वो इस जगह पे कनेक्ट होकर के आया हुआ है। ये जो तीन वायर्स कनेक्टेड है ना इसमें, तो ये तीन वायर में से ये दो इनपुट जाएगा इस बोर्ड में, और ये वाला पीला वाला वायर ग्राउंड है। ग्राउंड कैसे है देखिए, ये वायर यहाँ पे है, इधर से ऐसे गया, ऐसे हो करके इधर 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 हो करके यहाँ पे आया, तो ये हो गया ग्राउंडेड वायर, ग्राउंड वाला। और ये दोनों इनपुट कैसे है, क्योंकि अगर इस ग्रीन वायर को ट्रेस करें तो देखिए ये इधर गया, यहाँ गया, यहाँ से एक पीएफ कनेक्टेड है, ये जो दोनों पीएफ है ना ये इनपुट है, ठीक है। यहाँ से उस साइड गया, यहाँ से इस साइड आया, और फिर हाँ अब यहाँ से यहाँ आया, फिर यही वाला यहाँ आया, और यहाँ से एक और पीएफ कनेक्टेड है, देखो ये वाला यहाँ से कनेक्टेड इस जगह पे आया, और पिन नंबर वन ये वाला हो गया। तो इस बोर्ड में इनपुट जो है हमारा इस ये वाला ग्रीन जाएगा एक, और दूसरा जाएगा ये ब्लू वाला। ब्लू वाला कैसे देखिए, यहाँ से एक आया, ये है यहाँ पे आया, फिर यहाँ से एक पीएफ कनेक्टेड है जो ये बताया मैंने, यहाँ से फिर ये यहाँ गया, यहाँ से फिर एक और पीएफ कनेक्टेड है ये, और हाँ एक ये और ये एक ये वाला था, ठीक है। और यहाँ पे ये आया और पिन नंबर एक यहाँ से ये कनेक्टेड है। तो कुछ इस तरह से इसका दोनों का इनपुट हो गया और दोनों का इनपुट ये ग्रीन वाला है और ब्लू वाला है, ये दोनों। तो यहाँ पे कनेक्ट कर देना है हमें इस पोटेंशियोमीटर के ये वाले वायर में, ग्रीन और, और देखो यही वायर है ना, ग्रीन और ब्लू, ग्रीन और ब्लू। तो ये जो दोनों वायर है ये हमारा यहाँ से कनेक्टेड होगा, जो पोटेंशियोमीटर का आउटपुट है वहाँ पे कनेक्ट करना है, एक और दूसरा। देखिए ग्रीन ब्लू मैंने इस पर कनेक्ट कर दिया और इस एम्पलीफायर बोर्ड में ग्रीन ब्लू यहाँ। और ये जो येलो वायर है ये ग्राउंडेड मैंने बताया, तो इस येलो वायर को भी यहाँ से कनेक्ट करना है ग्राउंड का, तो इस ग्राउंड को भी कनेक्ट कर देता हूँ। और बाकी बचा ये वाइट वाला वायर, जो कि वाइट वाला हमारा अठहत्तर जीरो पाँच से आया था वोल्टेज रेगुलेटर से, उसको मैंने यहीं पे सोलर कर दिया। तो इस वाइट वाले वायर को मैं यूज़ नहीं करने वाला हूँ, तो इसको कट करके पूरा हटा देता हूँ पहले यहीं से।